Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों आपके डिमांड में मैं फिर से लेके आ गया हूं स्टॉक Axis bank limited. अब देखिए दोस्तों, इसके अंदर जो मैंने आप लोगों को एंट्री लेवल्स बताए थे और उसके बाद मैंने आप लोगों को एग्जिट लेवल्स भी बताए थे, वो बहुत बढ़िया से अचीव हो चुके हैं दोस्तों। अगर आप मेरे कहने पे एंट्री एंड एग्जिट करे होंगे तो आप ज़बरदस्त प्रॉफिट में हैं दोस्तों आपके पोर्टफोलियो के अंदर। अब देखिए इसके अंदर रिवर्सल आने वाला है। अब के लिए छोटा सा एग्जिट ले लीजिए। अगर आप मेरे साथ weekly and short term strategy बना के टारगेट्स पे ट्रेड कर रहे हैं तो लॉन्ग टर्म वाले दोस्तों अभी भी आप लॉन्ग टर्म के लिए रुक सकते हैं, कोई गुंजाइश ही नहीं है आप लोगों को एग्जिट होने का। बस वही टारगेट्स है, वही लेवल से एक्सिस बैंक के अंदर। बस मैं इसके अंदर फिर से नए weekly target, short term target and weekly entry and exit levels बताने वाला हूँ आगे चल के वीडियो के अंदर। अगर आप मेरा पिछला वीडियो देख के जो भी मैंने उसके अंदर जो मैंने उसके अंदर इंट्राडे टारगेट्स दिए थे ट्रेड करने के लिए उसके दूसरे दिन, वो भी बहुत सक्सेसफुली अचीव हो गए हैं दोस्तों। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो एक बार जाके वो वीडियो देख लीजिए। प्रूफ के तौर पे दोस्तों, प्रूफ, प्रूफ चाहिए हम लोगों को तो प्रूफ के तौर पे देख लीजिए वो वीडियो के अंदर जो भी मैंने इंट्राडे करने के लिए टारगेट्स दिए थे उसके दूसरे दिन बहुत सक्सेसफुली अचीव हो गए दोस्तों। अगर आप वो टारगेट्स पे ट्रेड करे होंगे तो भी आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा हुआ होगा इंट्राडे के अंदर। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के अंदर नए हो तो भी एक बार जाके देख लीजिए दोस्तों मेरा पिछला वीडियो, उसके अंदर आप लोगों को टारगेट समझ में आ जाएंगे। उसे पेपर वर्क करके देख लीजिए, सच्ची में वो वाले टारगेट अचीव हुए नहीं हुए आप लोगों को पता चल जाएगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप देखिए, आप लोगों को जो भी मैंने एंट्री एंड एग्जिट लेवल्स बता दिए थे, आपने एंट्री करके एग्जिट करा हो तो ठीक है दोस्तों, एग्जिट नहीं करा है तो देखिए स्टॉक रिवर्सल लेने वाला है। कल के दिन मॉर्निंग के टाइम भी आप एग्जिट करना चाहते हैं तो प्री मार्केट के अंदर एग्जिट हो जाइए। देखिए मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इसके अंदर जो भी लेवल्स बन रहे हैं वो रिवर्सल जाने के ही बन रहे हैं। मार्केट रिकवरी मोड में है दोस्तों। मार्केट रिकवरी करना स्टार्ट कर दिया तो डाउन ट्रेंड के अंदर पूरे के पूरे स्टॉक्स भी रिकवरी करना स्टार्ट कर देंगे। सबसे पहले रिकवरी करना स्टार्ट कर दिया है दोस्तों इंडसइंड बैंक, बंधन बैंक, एसबीआई, ये तीन स्टॉक स्टार्ट कर दिए रिकवरी लेना। अब मार्केट नीचे जाता हुआ दिखा तो भी बंधन बैंक, इंडसइंड बैंक, एसबीआई बैंक ऊपर जाते हुए दिखेंगे, क्योंकि ये बहुत होशियारी से पहले ही रिकवरी हो रहे हैं। पर एक्सिस बैंक रिकवरी नहीं हो पा रहा है, क्योंकि ऑलरेडी ये नीचे लेवल पे चले गया था जब मैंने आपको एंट्री दिया था। उसके बाद आप लोगों को मैंने एग्जिट भी बताया था, एग्जिट भी हो गए होंगे तो ठीक है। अगर आप मेरे वीडियोस को फॉलो करते हुए अगर आप एग्जिट नहीं हुए तो कल के दिन मार्केट में भी एग्जिट हो जाइए। और मैं आपको बताना चाहता हूँ जो भी इसके अंदर प्राइस एक्शन बन रहा है, मूवमेंट बन रहा है, इसके अंदर बहुत धीरे से बन रहा है, बहुत स्लोली बन रहा है, पर वो रिवर्सल का बन रहा है। वो कैसे बन रहा है, किधर बन रहा है, आगे चल के चार्ट एनालिसिस में समझा दूंगा दोस्तों। दोस्तों आप लोगों को मैंने क्यों एंट्री लेवल बहुत नज़दीक बताए थे, उसके बाद एग्जिट लेवल भी बहुत नज़दीक बताए थे, क्योंकि देखिए आपको कल के दिन या मंडे के दिन भी देखने को मिलेगा। आप लोगों को मैंने कहा था 430 या 420 के नीचे बाइंग करें। अब देखिए 420 के नीचे भी स्टॉक गया था, अगर आपने बाइंग करा हो तो आपका एग्जिट भी 440 के पास अच्छे अच्छे से लेवल पे हुआ होगा दोस्तों। उससे पहले भी आप लोगों को मैंने 430 के नीचे बाइंग कराया है, उसके बाद फोर, फोर फोर्टी के ऊपर लेवल पे एग्जिट कराया है। फिर से आप लोगों को इधर भी कहा था मैं दोस्तों, गिरेगा और स्टॉक गिरेगा, उसके बाद ही एंट्री करिए 420 लेवल के नीचे। अभी भी आप लोगों को बोल रहा हूँ स्टॉक अभी रिवर्सल लेगा दोस्तों, 420 नहीं 390 तक भी जा सकता है जब भी हम लोग इसके अंदर एंट्री करेंगे। अगर आप इसके अंदर एंट्री कर चुके हैं, ये भी बोल रहा हूँ, अगर आप इसके अंदर एंट्री कर चुके हैं तो स्टॉक को सात रुपये, नौ रुपये, ग्यारह रुपये और तेरह रुपये के हिसाब से एवरेज करिए दोस्तों। ये पर्सनल एवरेज स्ट्रैटेजी मेरा खुद है दोस्तों। ये एवरेज स्ट्रैटेजी से आप लोग भी डबल प्रॉफिट कमा सकते हैं जैसा मैं कमाता हूँ। देखिए आप लोगों को जो भी स्टॉक्स में ट्रेड करने के देता हूँ वही लेवल पे मैं भी ट्रेड करता हूँ दोस्तों, इसलिए मुझे समझ में आ जाता है कि आप लोगों को प्रॉफिट हुआ है, नुकसान हुआ है। देखिए मैं ज़्यादा से ज़्यादातर सेवन रुपीज़ और नाइन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करता हूँ, तो इलेवन रुपीज़ और थर्टीन रुपीज़ के हिसाब से मैं एवरेज नहीं करता, क्योंकि मुझे लेवल्स मिल जाते हैं एग्जैक्ट सेवन रुपीज़ से लेकर नाइन रुपीज़ तक मेरा एवरेज बन जाता है फोर नाइनटीन, फोर फिफ्टीन के नज़दीक, तो मैं उसके ऊपर लेवल जाते हुए मैं वैसे भी एग्जिट कर देता हूं दोस्तों। अब मैं आप लोगों को इसके अंदर आरएसआई पे बात करने वाला हूं, क्यों इसके अंदर रिवर्सल आने वाली है, क्योंकि देखिए इसके अंदर जो पहले बॉटम लेवल पे बॉटम फिशिंग हुआ था पूरा लेवल पे नीचे चले गया था, था स्टॉक आरएसआई में। उसके बाद स्टॉक भी आपको अच्छे से अच्छा नीचे लेवल पे देखने को मिला। ज़्यादातर नहीं सोचे थे कि फ्यूचर्स के अंदर ट्रेड करते सो लोग नहीं सोचे थे कि ट्रेडर्स ये फिर से बॉटम लेवल टच करेगा, मगर ये बॉटम लेवल टच कर दिया है। इधर भी मैंने आप लोगों को बोल दिया था बाइंग ही करे, ऊपर लेवल जाते हुए एग्जिट करे। देखिए आपने बॉटम लेवल पे एंट्री करके ऊपर लेवल पे किधर भी एग्जिट करा होगा आरएसआई को देखते हुए तो भी बहुत बढ़िया है दोस्तों, अच्छे लेवल पे आप एग्जिट करें। अगर आप एग्जिट नहीं करें हैं तो नाइन रुपीज़ सेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करिए। आपका शॉर्ट टर्म टारगेट होगा फिर से दोस्तों 440 के नज़दीक। अगर इसके अंदर आप एंट्री करना चाहते हैं तो 410 और 420 के नीचे ही एंट्री करिए, ये लेवल पे एंट्री मत कीजिए, ये लेवल पे बस आप एग्जिट कीजिए दोस्तों, क्योंकि आरएसआई के अंदर जो movement up level upper level पे दिखने वाला था हम लोगों को, वो एवरेज लेवल जा रहा है। उसके बाद फिर बॉटम लेवल टच करेगा, वो बॉटम लेवल होगा दोस्तों 410 420 के नज़दीक जब भी हम लोग इसके अंदर एंट्री करेंगे।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। और एक इम्पॉर्टेंट नोट है दोस्तों, देखिए इंट्राडे के अंदर प्रॉफिट एंड लॉस होते ही रहता है, अगर हम लोगों को सक्सेस होना है तो इसको लेके ही चलना होगा। दोस्तों ये जो भी मैं टारगेट निकाला हूँ कल के लिए मार्केट में ट्रेड करने के लिए निकाला हूँ दोस्तों, सेवेंथ अगस्त 2020 फ्राइडे के लिए। कल के दिन बाइंग का पोजीशन बना, सेलिंग का पोजीशन बना, आप मेरे टारगेट्स लेके ट्रेड कर सकते हैं कल ट्रेड करने के लिए। अभी आप स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। अगर आप स्टॉक मार्केट के लिए नए हो, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो, मेरे टारगेट्स के लिए भी नए हो, तो दोस्तों आप पूरे मेरे टारगेट्स में जो भी अपने वीडियो के आखिरी में देता हूँ, आप पूरा एक महीने तक पेपर वर्क करिए। पेपर वर्क करते हुए ही ट्रेड करिए, यानी पेपर वर्क में ही ट्रेड करिए, रियलिटी में आके स्टॉक मार्केट में ट्रेड मत करिए। आपको एक महीने के बाद समझ में आ जाएगा प्रॉफिट कितना हो रहा है, नुकसान कितना हो रहा है। तो नुकसान हो प्रॉफिट हो, नुकसान में से प्रॉफिट को माइनस करिए, ओवरऑल प्रॉफिट आप लोगों को समझ में आ जाएगा, वरना ओवरऑल नुकसान भी समझ में आ जाएगा। और आप जो चार्जेस भर रहे हैं, आपका जो भी डीमैट अकाउंट है, जो भी चार्जेस भर रहे हैं उसको प्रॉफिट में भी ऐड करिए। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो, नुकसान हो रहा है तो नुकसान में भी ऐड करके देख लीजिए ओवरऑल नुकसान कितना हो रहा है, ओवरऑल प्रॉफिट कितना हो रहा है। मेरे टारगेट्स पे चल रहे तो आपको एक विजन मिल जाएगा, एक रास्ता मिल जाएगा कि मेरे टारगेट्स पे कैसा ट्रेड करें। अगर आप कल के दिन मेरे वाले टारगेट्स पे ट्रेड कर रहे हैं डायरेक्ट लेवल्स पे तो स्टॉप लॉस लगा के चलिए। अगर आप एक्सपेक्टेड प्राइस पे बाइंग एंड सेलिंग कर रहे हैं तो भी टारगेट्स लगाइए, स्टॉप लॉस लगाइए। आप पेपर वर्क करके भी देख लीजिए। आप पेपर वर्क करके देखना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट्स अचीव हो रहा है तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, आपको समझ में आ जाएगा।